हमारे चाचा जी है किसी शादी में उन्होंने मेरे से कहा कि हमारा परिवार असफल हो गया और थोड़ा आंख में आसू ले आए हमारे चाचा जी बहुत एक छोटी नोकरी किये और दिल्ली में एक मकान दो मकान के दो कमरे के मकान में रहे भाई के बच्चों को रख के पढ़ाया अब जब सब बड़े हो गए तो मैंने कहा जी असफल क्या हो गया जितने की नोकरी से आप रेटायर हुए हो उससे ज्यादा से बच्चे नोकरी पर लग गए हैं सब के पास मकान हैं गाडियां हैं बोले यार यह बात थोड़ी बोल र रहा आपस में प्यार नहीं रहा तो मैंने उनको बोला कि देखो आप सुभा चार बजे से उठके दिल्ली में ठंड बहुत पढ़ती है और हमारे पिता जी चाचा जी ऐसे पीछे पढ़े रहते थे सुभा चार बजे उठा दें और नींद लग जाए तो फिर थपड़ तो मैं बोला कि आप सुभा चार बजे उठाते थे आपको पढ़ना नहीं होता था आप बिना मतलब हमारे साथ जगते थे आप तीचर इंग्लिश फिजिक्स मैस का बैस टीचर ढूंडते थे उसके पास वो पढ़ाने के लिए जगा नहीं होते थी तो भी आप एपरोच ल रहें उनमें कोई गिला सिक्वा शिकायत ना हो कोई एक दूसरे को हर्ट मत करे कोई हर्ट मत हो इसके लिए हमने कौन सी टूशन की थी कौन सी कोचिंग में गए थे तो बोले है इसके लिए कोचिंग थोड़ी होती है प्यार से तो रहते ही है तो क्या समझ में आया ऐसा मेरे घर में हो रहा है कि सबके घर की कहानी इतनी है सबके घर की कहानी इतनी है हमने taken for granted मान लिया बस घर का size छोटा है थोड़ा कमरे जादा हो जाएं AC लग जाए, गाड़ी आ जाए गाड़ी AC वाली हो और बाकी तो सब ठीक हो जाएगा ऐसा हम मान के चले थे और ऐसा हो गया उसके बाद भी जिन्दगी में वो बाहर नहीं आये जिस बाहर की हमने काम ना की थी दोस्तो, इसका मतलब यह हुआ जिन्दगी को समझ पाने में मानव को समझ पाने में अभी तक हम सफल नहीं हुए हम मानव को समझ पाने में सफल नहीं हुए पर यदि हमको माइक समझ में आता है तो माइक कोई प्राब्लम देता है कोई प्राब्लम नहीं देता है यदि ये प्राब्लम करेगा तो इसको रिपेर कर देंगे camera कोई problem नहीं देता है, fan कोई problem नहीं देता है, AC कोई problem नहीं देता है problem आती है तो उसके लिए कोई engineer होता है, phone कर देता है, आगे ठीक कर देता है मेरे सोचने में problem आती है, मेरे भाव में problem आती है इस करना कोई engineer है, इसको मैं ही जहलता हूँ इसका मतलब है इस पे हमारी पकड अभी नई बनी है तो जिस पे पकड नई बनी है उसको जहल रहे हैं जिस पे पकड बन गई है उससे पार पा गया है उसको enjoy कर रहे हैं